जब भी मार्केट में बायर्स या सेलर्स बहुत स्ट्रांग नहीं होते हैं तो कहीं ना कहीं एक मोमेंटम को आते आते फेल होते हुए हम देखते हैं। अब यहाँ पे मार्केट जब ऊपर गैप अप ओपन हुआ और ये ग्रीन कलर की कैंडल ऊपर की तरफ निकली तो इट वाज वेरी क्लियर कि यहाँ से बायर्स को इससे अच्छा लेवल नहीं मिलेगा ऊपर ले जाने के लिए, क्योंकि मार्केट नीचे आया, थोड़ा सा रेजिस्टेंस लिया, सपोर्ट लिया सॉरी, और ऊपर जाके क्लोजिंग करने की कोशिश किया। हालांकि यहाँ पे फिर से सेलिंग हो गई। अब देखिए यहाँ जब सेलिंग हो गई तो पिछले दिन भी मार्केट ने ब्रेकआउट दिया था, इसे सस्टेन किया, मार्केट ऊपर गया। यहाँ पे मार्केट को अगर बहुत तेजी से ऊपर निकलना था तो बायर्स अक्यूमुलेट हो चुके थे, बहुत तेजी से ऊपर ले जा सकते थे। लेकिन यहाँ पे जो ये रेड कलर की कैंडल्स बनी, इससे हमें यह समझ में आता है कि बायर्स जो होल्ड करके बैठे थे उन्हें यहाँ पे ये लगने लगा कि this level is okay to sell their position. मतलब जिन्होंने यहां दो सौ रुपए पे खरीदा उन्हें ये चार सौ रुपए का लेवल अच्छा लग रहा था, तभी उन्होंने पोजीशन क्लोज कर दी। वरना अगर चार सौ लेवल के पोजीशन को वो अच्छा नहीं मानते और वो सोचते कि मार्केट और ऊपर जाएगा तो वो होल्ड करते, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग हो गई। और ये संकेत देता है कि यहां पे बायर्स बहुत स्ट्रांग अभी नहीं है। और जब एक ब्रेकआउट के बाद बायर्स स्ट्रांग ना दिखें, ब्रेकडाउन के बाद सेलर्स स्ट्रांग ना दिखें, तो ये मान लीजिए मार्केट कहीं ना कहीं कंफ्यूज होने की कोशिश कर सकता है। तो इसीलिए मैंने देखिए यहां जो लाइंस खींची हैं, लेवल्स निकाल के रखे हैं, वो बड़ी एक रेंज के हैं। 24,400 से लेकर 24,250 तक का लेवल इंपॉर्टेंट हो जाता है या रेंज हो जाती है। इस रेंज में मार्केट को पहले अब डिसाइड करना होगा कि करना क्या है, क्योंकि मार्केट को एक अच्छा लेवल मिल चुका मिल चुका था ब्रेकआउट करने के लिए, वहां से ब्रेकआउट नहीं हुआ और मार्केट नीचे आके ही क्लोजिंग दिया है, निफ्टी नीचे आके क्लोजिंग दिया है, जिससे हमें यह समझ में आता है एक तरफ तो ब्रेकआउट दिख रहे हैं, एक तरफ तो मार्केट गैप अप ओपन हो रहा है, लेकिन यहां पे ब्रेकआउट को सस्टेन ही नहीं कर पा रहे हैं और तेजी से ऊपर मोमेंटम नहीं दिलवा पा रहे हैं बायर्स। तो इससे हमें यह समझ में आता है कि कहीं ना कहीं अब इस लेवल के बीच मार्केट को दिखाना पड़ेगा कि कौन भारी है। और ये दिखाने के लिए क्योंकि ये ब्रेकआउट के ऊपर का लेवल है तो कहीं ना कहीं बायर्स लड़ेंगे और सेलर्स क्योंकि क्लोजिंग नीचे दे रहे हैं तो सेलर्स भी लड़ने की कोशिश करेंगे कि और नीचे लाना है। तो 24,250 के नीचे जब तक मार्केट नहीं जाएगा तो हमें अच्छा मोमेंटम तब तक नहीं देखने को मिलेगा, और 24,400 के ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलेगा डेसिसिवली तब तक हमें ऊपर की तरफ अच्छा मोमेंटम नहीं दिखेगा। इस रेंज रेंज काफी बड़ी है तो इस रेंज में मार्केट ऊपर नीचे कर सकता है, इस रेंज में कंप्लीटली साइडवेज होते हुए मार्केट दिख सकता है, ऊपर जाए हो सकता है नीचे आ जाए, नीचे जाए हो सकता है ऊपर जाए, एक्स्ट्रा थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करे फिर नीचे आ जाए, फिर नीचे जाके ऊपर ही आने की कोशिश कर सकता है। यहां पे कंसोलिडेशन इज अ मस्ट, क्योंकि यहां पे क्लियर होना है कि कौन भारी है। और अगर बायर्स कंप्लीटली हार चुके हैं तो कल के दिन भी मार्केट 24,250 के नीचे जाने लगेगा। अगर ऐसा हुआ तब तो मार्केट बहुत तेजी से नीचे चला जाएगा, लेकिन अगर नीचे नहीं जाता और इसी रेंज में फंसता है तो ये मान के चलिए कि आने वाले दो तीन दिन मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है, यहां अक्यूमुलेशन हो सकता है या सेलर्स का या बायर्स का। तो हमें ट्रेड कैसे लिखना है इस रेंज में, देखिए बहुत बड़ी रेंज है, कल है अभी फ्राइडे का दिन, तो ये मान के चलिए कि स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के बैठ सकते हैं, क्योंकि अगर रेंज में फ्लैट कहीं भी ओपन होता है या इसी रेंज में ओपन होता है तो चांसेस ये रहेंगे कि मार्केट इसी रेंज में ऊपर नीचे कर सकता है। तो ऊपर नीचे करते हुए मार्केट में आपको हर एक सेटअप पे जहां भी मार्केट में रिवर्सल का सेटअप बनता है वहां ट्रेड लिया जा सकता है। अगर मार्केट इस लेवल 24,250 के नीचे निकलने की कोशिश करता है, कहीं भी फ्लैट खुलता है या आज के लो के लगभग खुलता है और 24,250 को क्रॉस करने की कोशिश करता है तो हाफ क्वांटिटी में नीचे की तरफ ट्रेड, और अगर मार्केट गैप अप खुल के 24,400 को क्रॉस करता है तो फुल क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, वरना ऊपर की तरफ ट्रेड हम हाफ क्वांटिटी में ही लेंगे। अगर थोड़ा छोटा गैप अप खुलता है और धीरे धीरे करके यहां आता है तो हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लेंगे इस लेवल के ऊपर। अगर मार्केट ऊपर खुलता है यहां consolidate करके निकलता है फुल क्वांटिटी में लेंगे। अगर मार्केट बहुत नीचे खुलता है और 24,400 के लगभग आता है तो कोई ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है, ऊपर निकलता है तो भी कोई ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है अगर बहुत नीचे से ऊपर जा रहा है, क्योंकि बायर्स फिर यहां थक जाएंगे, थोड़ा सा ऊपर जाएंगे फिर नीचे लाने की कोशिश हो जाएगी। तो इस सिचुएशन में देखिए रेंज बड़ी है, और रेंज बड़ी इसलिए मैं देख, देख रहा हूं या दे रहा हूं क्योंकि मार्केट अब यहां पे consolidate करना चाहेगा। बहुत बहुत अच्छा सिनेरियो था निफ्टी को ऊपर निकलने के लिए, लेकिन निफ्टी निकला नहीं, यहां प्रॉफिट बुकिंग आ गई बायर्स की, मतलब बायर्स स्ट्रांगली होल्ड नहीं कर पाए हैं। This is very dissatisfying, unsatisfactory behaviour from the buyers, जिन्हें यहां पे बाइंग कर लेनी चाहिए थी, हालांकि हुई नहीं है। तो अभी हम यहां ये देखते हैं कि अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो इसी रेंज में कहीं consolidate और क्यूमुलेट होने की कोशिश हो सकती है। उसके बाद जब मार्केट अच्छे लेवल्स को ब्रेक करेगा तभी हम नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ ट्रेड लेंगे। अगर नीचे खुल के नीचे निकलता है तो हाफ क्वांटिटी में नीचे की तरफ आप ट्रेड ले सकते हैं। Bank Nifty देख लेते हैं। देखिए Bank Nifty तो ऑल ऑलरेडी साइडवेज था ही, और मार्केट खुला भी बहुत बड़ा गैप अपनी नॉर्मल खुला, नॉर्मल उसी रेंज में क्लोज हो गया जहां हमने सोचा था कि मार्केट अगर ब्रेकआउट करेगा तो हम ऊपर की तरफ ट्रेड लेंगे, हालांकि ऐसा हुआ नहीं। निफ्टी ऊपर खुला और नीचे आने लगा, प्रॉफिट बुकिंग ज्यादा स्ट्रांग हो गई, जितनी एक्सपेक्टेड नहीं थे उससे ज्यादा प्रॉफिट बुकिंग हुई है। और Bank Nifty तो इसी रेंज में क्लोजिंग भी दे दिया, नीचे गया ऊपर जाके क्लोजिंग हुआ है। यहाँ पे Bank Nifty दो दिन से consolidate कर रहा है, चांसेस ये हैं कि कहीं ना कहीं छोटा सा ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगा, थोड़ा ऊपर निकलेगा और फिर रिवर्सल दिखा देगा, थोड़ा सा नीचे निकलेगा फिर रिवर्सल दिखा देगा, क्योंकि निफ्टी की रेंज बहुत बड़ी है, निफ्टी थोड़ा ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा, Bank Nifty भी यही करेगा, लेकिन ऑफशूट ओवरशूट कर करके निकलेगा, मतलब ओवरशूट थोड़ा सा ऊपर निकल सकता है और फिर नीचे आ जाएगा, आपको लगेगा ब्रेकआउट हो गया। ब्रेकआउट अब तभी होगा जब निफ्टी भी ब्रेकआउट देगा। अगर निफ्टी ब्रेकआउट नहीं दे रहा है तो जरूरी नहीं है Bank Nifty ऊपर सस्टेन कर पाए, Bank Nifty भी रिवर्स कर जाएगा, किसी इंपॉर्टेंट लेवल के थोड़ा सा नीचे जाके भी रिवर्सल कर सकता है। इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए, 53,300 का लेवल ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ हो जाता है 52,870 का लेवल इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी रेंज में मार्केट फ्लैट कहीं खुलता है, साइडवेज हो जाएगा मार्केट, कहीं ना कहीं अक्यूमुलेट करेगा कि निकलना किधर है। और हो सकता है अगर नीचे खुले इस लेवल को क्रॉस करे, ट्रेड मत लीजिएगा अनटिल अनलेस 15 मिनट की एक रेड कलर की कैंडल बने और उस रेड कलर की कैंडल का लो ब्रेक हो तो ही हम नीचे की तरफ हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेंगे, फुल क्वांटिटी लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां पे मार्केट जैसे मैंने कहा निफ्टी साइडवेज हो सकता है, तो कहीं ना कहीं Bank Nifty थोड़ा सा नीचे जाएगा, फिर क्योंकि निफ्टी रिवर्स करेगा तो Bank Nifty भी बहुत तेजी से नीचे जाने की कोशिश शायद ना करे और रिवर्स करके फिर इस रेंज में री एंट्री करते। तो यहां अगर ट्रेड लेना ही है तो 15 मिनट की रेड कलर की कैंडल बनने दीजिए, उसके लो के नीचे जब निकलेगा तो हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए, यही सेम सिचुएशन ऊपर की तरफ भी कीजिए। अगर निफ्टी ऊपर खुल रहा है और ऊपर ही निकल रहा है तब हम इस रेंज के ऊपर फुल क्वांटिटी में ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है और निफ्टी रेंज में ही खुल रहा है, जो हमने रेंज अभी डिसाइड किया है उसी में खुल रहा है, और Bank Nifty भी इसी रेंज में खुल के इस लेवल को क्रॉस कर भी जाता है, तो भी ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। इसके ऊपर फिफ्टीन मिनट की एक कैंडल बनने दीजिए ग्रीन कलर की, उस कैंडल का हाई जब ब्रेक हो तो हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लीजिए, क्योंकि अगर निफ्टी कहीं से रिवर्स किया ऊपर से नीचे तो Bank Nifty हो सकता है आपको लगे कि ब्रेकआउट कर दिया है ऊपर निकल जाएगा, लेकिन हो सकता है Bank Nifty फॉलो कर जाए और फिर इसी रेंज में री एंट्री करते हैं। तो Bank Nifty में चांसेस ये हैं कि कहीं ना कहीं ऊपर ऑफ शूट करके फिर नीचे आ जाएगा, फिर नीचे जाके फिर ऊपर आ जाएगा, तो ये हो सकता है Bank Nifty में। अनटिल एंड लेस निफ्टी ऊपर की तरफ बहुत तेजी से निकल रहा है ऊपर खुल के, तो हम Bank Nifty में भी फुल क्वांटिटी में ट्रेड ले सकते हैं अगर इस लेवल को क्रॉस करता है। वरना बीच में अगर कहीं भी खुलता है तो स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के साइडवेज मार्केट का आप स्कैल्प कर सकते हैं, छोटे-छोटे टारगेट ले सकते हैं। So guys this was the analysis for tomorrow. अगर आपको सीखने को मिला हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, मैंने एक वीडियो बना के डाल दिया है जिसमें मैंने बताया है कि जो कोर्स प्लान किया गया था कि मैं सिखाने की कोशिश करूंगा आपको from beginning to advance level, तो उसके बारे में क्या डिसाइड हुआ है उसके ऊपर भी एक वीडियो पड़ा हुआ है, वो भी चेक कर लीजिएगा। आई होप आपको कुछ सीखने को मिले, सीखने को मिले तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.